Hello friends, Rinku tasty kitchen में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाऊंगी paneer ki sabji एकदम ढाबे स्टाइल में, जो एकदम ग्रेवी वाली बनेगी। इसमें मैंने मात्र 2 प्याज यूज किया है और बहुत ही कम तेल हम यूज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। ये मैंने साबुत खड़ा गोलकी जीरा लिया है, 4 लाल मिर्च है और ये लहसुन की कलियां हैं 20-25, और ये देखिए 2 प्याज है और 4 हरी मिर्च है और 2 टमाटर है और ये 250 ग्राम पनीर है। पनीर मेरा घर का बना हुआ पनीर है फ्रेंड्स, और इसे हम छोटे छोटे टुकड़े काट लिए हैं। अब इन सभी मसालों को मिक्सी जार में डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे पीस लेंगे। देखिए इस तरह पीस जाने के बाद इसे अलग कटोरी में रख लेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर रख देंगे। देखिए ये 2 टमाटर है, अच्छी तरह से चॉप कर लिए हैं और एक बारीक प्याज काटा है मैंने, देख, और एक प्याज को थोड़े बड़े बड़े पीस कर लिए हैं इसे, और हरी मिर्च को मात्र इसे 2 भागों में तोड़ लिया है। अब चलिए अब कढ़ाई गरम करते हैं। इसमें मात्र 1 चम्मच ही तेल डालेंगे सरसों का और इसमें पनीर को थोड़ा सा भून लेंगे हम। इस तरह से पनीर को भून लेने से इसमें थोड़ा सोनापन आ जाता है। इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए हल्का सा भून जाने के बाद इसे निकाल लेंगे अलग प्लेट में। और इसी कढ़ाई में हम 3 चम्मच तक सरसों का तेल डालेंगे और तेज़पत्ता डालेंगे। 4 पीस तेज़पत्ता है और इसे थोड़ा पकने देंगे। और इसमें हरी मिर्च डालेंगे और इसे भी थोड़ा भून लेंगे। अब इसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे। सभी प्याज को डालकर सुनहरा कलर होने तक भूनेंगे। आप मेरा वीडियो लास्ट तक देखिए और बनाइए बहुत ही कम तेल में हैवी ग्रेवी वाली paneer masala ki sabji. ये देखिए इस तरह से हो जाने के बाद टमाटर डालेंगे और इसे भी थोड़ा भून लेंगे। अब हम मसाला डालेंगे। इन सभी मसालों को डालकर इसे भी भून लेंगे।
मसाला को हम अच्छी तरह से पका लेंगे जब तक इसमें तेल ना निकल जाए और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसमें मैंने आधा चम्मच तक नमक डाला है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। वो मसाला की कटोरी में थोड़ा सा पानी लेकर डाल देंगे और सारे पनीर को डालकर इसे भी अच्छी तरह पका लेंगे। देखिए एकदम ग्रेवी बन गई है। इसमें मैंने ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा मसाला नहीं लिया है। अब एक कटोरी पानी डाल देंगे। ग्रेवी के हिसाब से ही पानी डालेंगे और ये लास्ट में गरम मसाला डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और इसे 5 मिनट तक कुक कर लेंगे। ये देखिए 5 मिनट के बाद हमारी paneer masala ki sabji तैयार है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। देखिए एकदम ग्रेवी वाली सब्जी, paneer masala ki sabji. इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत ही कम तेल और प्याज में बन जाएगी। इसमें मैंने मात्र 2 प्याज यूज किया है। और इसे रोटी, नान, पराठा या पुलाव के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।